Gandiibaatseason 6 आ रहा है यार। एक चीज बताओ यार, इस सीजन की मांग किसने की है? कौन है वो लोग इस जैसे सीजन्स को पसंद करते हैं? इवन इस जैसे सीजन को क्या, इसके पूरे शो को कौन पसंद करता है? क्या है इसके अंदर? क्या कल्चर वैल्यू दिखाई जा रही है? कौन सी इसके अंदर नॉलेज दी जा रही है? कुछ भी नहीं है। इसके पांचों सीजन को देख लो, क्या उसमें दिखाया गया है आपको। और मुझे अच्छे से पता है कि ALTBalaji के जो मेकर्स हैं वो वाहियात सोच ही उसके अंदर दिखाएंगे। इतनी ज्यादा हैरानी हो रही है कि भारत में एंटरटेनमेंट का स्तर इतना नीचे गिर गया है कि इस जैसे शोज लाकर सॉफ्ट पोर्न दिखाकर मतलब पैसे कमाए जा रहे हैं यार। इतना घटिया शो है ये। वैसे एक बात तो सच है कि जरूरी नहीं कि जिसके पास पैसा हो वो बुद्धिमान हो या वो होशियार हो, भाई साहब वो निहायत ही बेवकूफ किस्म का इंसान हो सकता है। जैसे एकता कपूर जैसी सूडो फेमिनिस्ट लेडी है। अब इस लेडी की नजरों में एक वुमेन कैसी होनी चाहिए, इसका उदाहरण मैं आप लोगों को देता हूं। इसकी नजरों में भाई साहब वो लेडी जो है वो शराब पिए, सिर्फ और सिर्फ शराब पिए। अगर उसकी शादी नहीं हुई है तो शादी से पहले भाई साहब वो अपनी वर्जिनिटी लूज करे। अगर शादी हो चुकी है तो शादी के बाद अपने पति के अलावा तीन चार गैर मर्दों के साथ गैर संबंध रखे और उनके साथ अफेयर चलाए और सब कुछ करे, अपने परिवार को अहमियत ना दे और सिर्फ और सिर्फ लड़ाई लड़ुई यही सब उसके दिमाग में होना चाहिए। शराब होनी चाहिए, दूसरों के साथ संबंध ऐसे होने चाहिए, सिर्फ और सिर्फ यही होगा। तो इस सूडो फेमिनिस्ट की नजरों में वो लेडी जो है वो बहुत स्ट्रांग है। वैसे इंसान के पास जितना दिमाग होता है वो उसी के अनुसार सोचता है और उसी के अनुसार अपना शो बनाते हैं, जैसे एकता कपूर मैडम जी कर रही हैं। अब जरा इसके पांचों सीजन पे नजर डालो, क्या उसके अंदर दिखाया गया है? टीचर, स्टूडेंट, देवर, भाभी, ससुर और बहू, इनके बीच का रिलेशन के बीच मतलब इतनी गंदी अपनी सोच इनके रिलेशन के बीच में इन लोगों ने रखी है यार। एक बार जरा सोचो यार, हमारे देश में एक भाभी देवर का जो रिश्ता होता है वो कितना पवित्र होता है, भाभी को मां समान समझा जाता है। और इस जैसे जो शोज हैं ये जो बना रहे हैं, सिक्स सीजन आ रहा है यार, हैरानी की बात है, सिक्स सीजन आ रहा है, तो ये सिर्फ और सिर्फ इतना कचरा दिखा रहे हैं और लोग इस चीज को देख रहे हैं और उनके दिमाग पे कितना ज्यादा असर पड़ रहा होगा। अब कोई भी ये बात मत बोल देना कि यार ये एक एंटरटेनमेंट के तौर पर है और सिर्फ और सिर्फ इसको एंटरटेनमेंट की नजर से देखो, इससे कोई असर नहीं पड़ेगा, ये तुम्हारा वहम है। कोई भी चीज तुम देखते हो तो उससे डेफिनेटली तुम्हारे दिमाग पे असर पड़ता है यार। रही बात एंटरटेनमेंट की, एंटरटेनमेंट का ई तक भी नहीं है इसमें। और इसमें क्या है यार, पूरे के पूरे बॉलीवुड में एंटरटेनमेंट का ई भी नहीं है। इसके मेकर्स बनाते कैसे हैं इस जैसे शो? बस सीधी सी बात है, वो वल्गर बुक्स पढ़ते हैं और वल्गर शोज बना देते हैं, उसी से उसी वो कहानी लेते हैं। क्योंकि यार इनके पास दिमाग ही इतना यार, कहां से दिमाग लाएंगे बेचारों के पास, बेच खाया इन्होंने जो भी था इनके पास थोड़ा बहुत उन्होंने बेच खाया और बस ये वल्गर किताब पढ़ के ऐसे वल्गर वल्गर शोज बना देते हैं। ALTBalaji भारत का सबसे वल्गर शो बनाने वाला ओटीटी प्लेटफॉर्म है। इसके मेकर्स या फिर जो सूडो फेमिनिस्ट ये जो है एकता कपूर वुमेन की जो बात करती है वो खुद एक औरत का यूज करती है सेक्स ऑब्जेक्टिव के तौर पर अपने पैसे कमाती है। दोगलीपंथी तो यही सामने आती है यार। और अगर तुम्हें भी लगता है कि यार देखो अंग प्रदर्शन करना ये एक एंटरटेनमेंट है, तो सॉरी यार, तुम्हारी भी सोच बहुत वाहियात है। तुम भी अपने घर में गलत नजर रखते हो या फिर टीचर अध्यापक जो अध्यापक होता है और स्टूडेंट होता है उसके बहुत गलत नजरिए से उनको देखते हो तुम। और ऐसा नहीं है कि इनको बोलेंगे कि यार शो बनाना बंद करो, ये शो बनाना बंद कर देंगे, ना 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 ना, ये नहीं करेंगे, क्योंकि इस जैसे शोज देखने वाले भारत में जनसंख्या जो है वो बहुत ज्यादा है, क्योंकि यार लोगों के पास दिमाग की बहुत कमी है, रियली में कमी है। कितने ज्यादा ऐसे लोग हैं जो ये चीजें समझते हैं कि यार ये चीज घटिया है, इसको नहीं देखनी चाहिए। बहुत सारे लोग इसको देखते हैं, इवन जो बच्चे होते हैं उनके ऊपर इसका बहुत असर पड़ता है। अब तो कहते हैं एटीन प्लस है, ये बेवकूफ मत बनाओ। कितने कितने लोग जो होते हैं वो इस जैसे शोज देखने के लिए बेताब बैठे होते हैं और वो इसको देखते हैं। जब तक आप लोग इन जैसे शोज को देखना बंद नहीं करोगे, इसके मेकर्स इन जैसे शोज बनाना बंद नहीं करेंगे, क्योंकि यार उनको आता भी तो कुछ नहीं है यार, बेचारे बस यही से, इसी से रोजी रोटी कमा रहे हैं, भले ही किसी का नुकसान हो, किसी के दिमाग में कचरा ठूस दे, उन्हें इस चीज से कोई फर्क नहीं पड़ता। कमाल की बात हो रही है यार, किस किस कदर कर दिया गया आज की डेट में। हिंदी मीडियम कैसा हो गया कि हमारे जो एंटरटेनमेंट का सोर्स है कितना वाहियात, कितना नीचे गिर गया है यार। या तो प्रोपोगंडा उसके अंदर दिखाया जाएगा या ऐसी घटिया घटिया सॉफ्ट पोर्न सीरीज बनाकर दिखाई जाएंगी। चौवालीस परसेंट जनसंख्या हिंदी बोलने वाली है और उनके पास एक ढंग का कंटेंट भी नहीं है। तो बस आज के लिए इतना ही था। आप क्या सोचते हैं इस सीजन सिक्स के बारे में, प्लीज कमेंट करके अपनी राय प्लीज लिखना यार, मैं भी बेशक पढ़ना चाहूंगा कि आप क्या सोचते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।